हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स जिससे आपके बहुत सारे काम होने वाले हैं आसान और बहुत सारे बेकार पड़े चीज़ों का भी होने वाला है इस्तेमाल। तो क्या है टिप्स एंड ट्रिक्स, उसके लिए वीडियो में बने रहिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला टिप्स हमारे पुराने मोजे, बेकार पड़े मोजे को लेके है। देखिए, इस तरह का जो मोजा होता है, जैसे जिसका लास्टिक खराब हो गया या फिर एक गुम हो गया है, वो ले सकते हैं आप। और उसको लेने के बाद सबसे पहले क्या करना है, इस तरह से पानी में डिप कर लेना है और इसका पानी निचोड़ लेना है। देखिए, पानी निचोड़ लिया पूरा। देखिए, इसका पानी निचोड़ लिया है। अब इसको ना हाथ में पहन लेंगे इस तरह से। अब चलिए इसका इस्तेमाल कहाँ करना है वो मैं आपको बताती हूँ। देखिए, जो खिड़की होता है और खिड़की का जो ग्रिल होता है, या फिर देखिए नीचे ये सब कितना गंदा हो रखा है, तो इसको इससे हम लोग साफ करेंगे। बहुत आसानी से आप साफ कर सकते हैं इस तरह से। देखिए, जैसे मैं साफ कर रही हूँ, देखिए कितना आसानी से ये साफ हो रहा है पूरा गंदगी। आपको दूसरे एक्स्ट्रा कोई कपड़ा लेने की ज़रूरत नहीं है, इसी कपड़े से आसानी से आप साफ कर सकते हैं। और बेकार मोजा तो, तो था ही, तो बेकार मोजे से ही हमारा काम हो गया एकदम आसानी से। और ये पतला है तो कहीं भी आपका हाथ चला जाता है। देखिए एकदम अंदर तक जो ग्रिल के अंदर ये सब गंदगी फैला है वो सब भी साफ हो जा रहा है। देखिए इसी तरह से ये ये सब भी हम लोग साफ कर देंगे ग्रिल का लोहे जो होते हैं। तो देखिए यहाँ पे भी कितना साफ हो गया। और मैं आपको मोजा दिखाती हूँ कितना गंदा हो रखा है। देखिए कितना गंदा हो गया। तो है ना ये गजब का टिप्स। तो चलिए एक और इस्तेमाल बताती हूँ इसका। तो देखिए इस मोजे को फिर से वॉश कर लेंगे एक बार डिप करके पानी में, और इसको निचोड़ लेंगे क्योंकि फिर हमें इस्तेमाल करना है एक जगह, तो इसीलिए इसको साफ़ कर लेते हैं पहले। अब देखिए पानी कितना गंदा हुआ है। तो अब पानी निचोड़ने के बाद फिर से हाथ में इसको पहन लेंगे इस तरह से। अब चलिए इसका इस्तेमाल करते हैं। देखिए जो दरवाजे होते हैं गंदे हो जाते हैं, ऐसे में मेरा दरवाज़ा उतना गंदा नहीं है क्योंकि हम लोग हमेशा साफ़ करते रहते हैं, इसी वजह से अगर गंदा हो जाए तो इसी से आप इस तरह से साफ़ कर सकते हैं। देखिए इस पे भी धूल मिट्टी पड़ते रहता है, गंदा होते रहता है, तो इस तरह से आप अच्छे से साफ कर लेंगे इस तरह से। अब देखिए ये साफ हो गया, थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का गंदा निकला है इसमें से, उतना नहीं निकला है। तो है ना ये गजब का टिप्स। देखिए ये हमारा टिप्स इस तरह के जो खाली बॉटल पड़े रहते हैं उसको लेके है। जैसे ये मैंने वैसलीन का बॉटल लिया है, इसकी जगह पे आप कोई भी बॉटल ले सकते हैं जो खाली हो चुका है। तो उसको लेने के बाद सबसे पहले करेंगे इसको वॉश और वो अच्छे से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद इसको हम लोग कट मारेंगे। तो कट मारने के लिए देखिए मैंने निशान बनाया है इस तरह से, इस तरह से करना है और पीछे थोड़ा सा ऊपर से इस तरह से शेप में कट करना है। तो आप कोई भी चाकू ले लीजिए गर्म करके उससे भी कर सकते हैं या फिर कटर से भी कट कर सकते हैं। तो मैं कट करके दिखाती हूँ आपको। देखिए हमने कट कर लिया है इस तरह से और यहाँ पे एक होल कर लिया है और जो लेबल था वो भी हटा दिया है हमने। तो अब ये अच्छा सा लग रहा है। अब मेरे पास ये रिबन पड़ा था और ये स्टोन पड़ा है तो इससे थोड़ा सा इसको डेकोरेट कर देते हैं ताकि देखने में सुंदर लगे। देखिए इस तरह से हमने रिबन को चिपका दिया है फेविबॉन्ड की मदद से। इसके जगह पे आप ग्लू गन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इस स्टोन को चिपकाएँगे। देखिए बीच में मिरर लगा दिया, हमारे पास पड़ा हुआ था, बीच में खाली खाली सा लग रहा था तो मैंने यहाँ पे ये लगा दिया। तो देखिए डिजाइन कंप्लीट हो गया और कितना सुंदर लग रहा है। और इसमें हम रखेंगे पेन, पेंसिल जो भी होता है ये सब चीज़ें इसमें डाल देंगे। और कील की मदद से क्या करेंगे ना, कहीं भी दीवार में इसको ठोक के और इसको लगा देंगे तो आप आराम से ये पड़ा रहेगा और बहुत सुंदर भी लगेगा देखने में। जो बेकार चीज़ पड़ा था, हम लोग फेंकने वाले थे, उसका भी इस्तेमाल हो गया। तो है ना ये गजब का जुगाड़। देखिए हमारा ये टिप्स इस तरह के जूते को लेके है जो स्पोर्ट्स शूज होते हैं। इसका सोल गंदा हो जाता है ना तो देखने में बहुत खराब लगता है और अगर सोल को साफ कर दिया जाए तो देखने में इसका लुक अच्छा हो जाता है। देखिए अगर हमें तुरंत कहीं जाना है और पता चले कि हमारे जूते का सोल गंदा है तो तुरंत तो हम लोग उसको धो नहीं सकते क्योंकि धोएँगे तो सूखेगा नहीं। देखिए उसके लिए लेना है हमें कोलगेट और कोलगेट को थोड़ा सा हाथ में निकाल लेंगे और कोई भी कॉटन का कपड़ा ले लेंगे और उसको सोल में जहाँ भी आपका सोल गंदा है ना इस तरह से इसमें लगा देंगे और लगाने के बाद इस कपड़े से इस तरह से क्लीन करेंगे। देखिए थोड़े से में ना पूरे ये सोल साफ हो जाएगा। तो मैं अभी आपको करके दिखाती हूँ कि कितना ये साफ हो गया और बहुत आसानी से हो जाता है, बहुत मेहनत भी नहीं लगता है और तुरंत जाना है तो सूखा सूखा ये काम हो जाएगा आपका। देखिए मैंने यहाँ साफ किया है सिर्फ इतना ही दूर और मैं अभी दिखाती हूँ दूसरे सोल दूसरे जूते को। इसमें डिफरेंस देखिए, ये कितना गंदा है और ये कितना साफ हो गया। इसी तरह से आप पूरे जूते को इस तरह से सोल को साफ कर सकते हैं। देखिए मैंने एक जूते के पूरे सोल को साफ कर दिया है चारों साइड से और अब मैं दूसरे जूते का सोल का फ़र्क दिखाती हूँ कि दूसरे में क्या फ़र्क है, दोनों में कितना गंदगी है और क्या है। तो देखिए फ़र्क दिख रहा है आप लोगों को। भी देखिए इस साइड भी देखिए और इधर भी देखिए, फ़र्क देखिए कितना गंदा है और ये कितना साफ हो गया है। तो है ना डिफरेंस, तो है ना ये गजब का टिप्स। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा और कमेंट करके बताइएगा कि इन सारे टिप्सों में से आपको कौन से टिप्स अच्छा लगे। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।